Namskar dosto, DIGITAL POWER YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। एक और बड़ी भर्ती निकल कर आ चुकी है ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में, और यह भर्ती जो भी स्टूडेंट ट्वेल्थ पास हैं और उनके पास कंप्यूटर की जानकारी है, कंप्यूटर नॉलेज है, तो यहाँ पे वो भर्ती के लिए एलिजिबल होंगे और ऑनलाइन आवेदन जो होगा इसका वो आप कर सकते हैं। आवेदन का प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ और इसमें आपका जो आवेदन होगा वो बिना किसी एग्ज़ाम फ़ी का होगा, यानी इसमें आपको एग्ज़ाम फ़ी नहीं लगेंगे। भर्ती का प्रक्रिया मैं आपको बताने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप क्वालिफिकेशन क्या होगा और भी जो यहाँ पे सभी जानकारी प्रोवाइड करा देंगे। तब तक video अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा इसी तरह का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। सबसे पहले यहाँ पे जो देख सकते हैं जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो बिहार राज्य पथ परिवहन निगम के द्वारा जारी किया गया है और विज्ञापन जो डेट है वो यहाँ पे तेरह दस दो हज़ार बाईस तेरह अक्टूबर का है। और यह भर्ती जो होगी वो बिहार राज्य पथ परिवहन निगम के द्वारा लिया जाएगा और यह भर्ती में पोस्ट जो है वो कंप्यूटर यानी टंकन जो computer typist होते हैं उनका पद होगा और भर्ती जो है वो संविदा के आधार पर होगा। इसमें यह भी बात का जिक्र किया गया है कि जो योगदान आप करेंगे उस एक वर्ष के लिए ही किया जाएगा। कार्य अगर आप अच्छा करते हैं तो आवश्यकता अनुसार इसको एक्सटेंड किया जाएगा, आगे बढ़ाया जाएगा। बात कर लेते हैं योग्यता की, तो योग्यता यहाँ पे है इंटरमीडिएट पास होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था से, एडीसीए यानी कंप्यूटर का कोर्स किया हुआ होना चाहिए। तीसरा जो है वो आपके टाइपिस्ट जो है आपका टाइपिंग स्पीड जो होगा वो हिंदी में आपको 25 वर्ड एवं इंग्लिश में 30 वर्ड होना चाहिए। उसके बाद इस सब की जानकारी आपके पास होना चाहिए। अगर अनुभव है तो आप यहाँ पे आपको बोनस दिया जाएगा, यानी आपको प्राथमिकता दिया जाएगा। अनुभव नहीं है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट एग्जाम क्वालिफाई करके आप टाइपिस्ट बन सकते हैं। पद की संख्या जो है वो 35 है और इसमें 15,500 सैलरी आपको मिलेगा और इस सैलरी से ही आपका जो कटौती होगा वो किया जाएगा। आवेदन कैसे करना है तो इसके लिए आपको सबसे पहले आपको अपने बायोडाटा एवं जो भी प्रमाण पत्र है उसको सेल्फ अटेस्टेड करके और उस पर हाल ही का दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ के साथ इस पते पे यानी मुख्यालय परिवहन भवन वीरचंद पटेल पटना, इस पते पे आपको भेज देना है। और इसका जो डेट है वो 17/11/2022 से पहले वहाँ पे आप हाथों हाथ स्वयं जाके भी जमा कर सकते हैं या रजिस्ट्री पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं। आवेदन करने की जो उम्र सीमा रखा गया है वो कम से कम 18 वर्ष रखा गया है और अधिकतम यहाँ पे उम्र आपको 40 वर्ष रखा गया है।
S C, S T, O B C को यहाँ पे तीन वर्ष और पाँच वर्ष का छूट दिया गया है। इसमें जो छूट है वो computer typist के लिए जो रिजर्वेशन है उसको यहाँ पे रिजर्वेशन कोटा का पालन किया गया है। तो रिजर्वेशन कैटेगरी का यहाँ पे कैटेगरी के अनुसार बांटा गया है कि किस कैटेगरी में कितनी सीट अवेलेबल है वो यहाँ पे दिया गया है। मेल और फीमेल दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। चार नंबर पे बताया गया है कि जो भी यहाँ पे आरक्षण आरक्षित पद है उसके लिए आरक्षण कोटि के अनुसार आय एवं परिसंपत्ति का प्रमाण पत्र यानी क्रीमी लेयर रहित जाति प्रमाण पत्र आपको संलग्न करना होगा, आवेदन करते वक्त आपको देना होगा। पांचवें नंबर पॉइंट बताया गया है कि आपके जो भी यहाँ पे न्यायालय, मान्य न्यायालय एवं थाना में आपके विरुद्ध किसी भी प्रकार का कोई वाद, निगरानी या विभागीय कार्रवाई नहीं होना चाहिए, लंबित नहीं होना चाहिए। इस संबंध में आपको नोटरी पब्लिक से शपथ पत्र देना होगा। चौथा है कि आपको आवेदन पत्रों के जो जांच के उपरांत जो भी यहाँ पे चयनित उम्मीदवार होंगे उनका सिलेक्शन प्रोसेस हेतु बुलाया जाएगा। इसके लिए निगम द्वारा कोई भी भत्ता यहाँ पे आपको नहीं दिया जाएगा। सिलेक्शन का प्रोसीजर जो रखा गया है उसमें आपको सबसे पहले आपका एग्जाम होगा सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। उसके बाद आपको अपना हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा। उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, यानी तीन चरणों में आपको यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। सामान्य प्रशासन विभाग के जो यहाँ पे दिया गया है उसमें आपका रिजर्वेशन कैटेगरी का जो भी यहाँ पे आरक्षण या गैर आरक्षित पद है उनमें पुरुष उम्मीदवारों से जो भरा जाएगा इसकी भी जानकारी दिया गया है। और नियोजन हेतु जांच के उपरांत ही आवेदकों को योगदान के समय असैनिक शल्य चिकित्सक यानी जिसको हम ऐसे बोलते हैं जो जो हमारे जिला लेवल पर होते हैं, जिसको सिविल सर्जन हम लोग बोलते हैं, तो सिविल सर्जन सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी द्वारा निर्गत स्वास्थ्य प्रमाण पत्र यानी मेडिकल सर्टिफिकेट आपको बनवा के लेके जाना होगा। और नियोजन के पश्चात आपका पदस्थापन बिहार राज्य में स्थित किसी भी कार्य स्थल पर हो सकती है, इसमें आपको शपथ पत्र देना होगा। इसमें आपको ये सभी जानकारी इस नोटिफिकेशन में दे दिया गया है। तो इस नोटिफिकेशन को आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इस फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं, आवेदन करते वक्त जो भी यहाँ पे ट्वेल्थ तक का डॉक्यूमेंट्स है वो आप डाल दीजिएगा, टेंथ प्लस ट्वेल्थ दोनों डॉक्यूमेंट्स आप डाल दीजिएगा, अपना इनकम सर्टिफिकेट डाल दीजिएगा, क्रीमी लेयर डाल दीजिएगा, जाति प्रमाण पत्र डाल दीजिएगा, यानी जो भी इस से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स है आप डाल सकते हैं। अगर आप कहीं काम किए हैं तो सर्टिफिकेट आप डाल दीजिएगा। और आपका जो टाइपिंग है इससे रिलेटेड आपको कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं अपलोड करना है, नहीं आपको देना है, बस आपको कंप्यूटर सर्टिफिकेट दे देना है। तो कैसे रही जानकारी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपका थोड़ा भी हेल्प हुआ है तो video को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलता है नए अपडेट नए video के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।